Hello students, welcome to my channel MN Institute. मैं KHAN Sir. आज हम करेंगे एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन नंबर 3। मैंने इससे पहले वाले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 2 कराया है। अगर आप लोगों ने बेटा नहीं किया है तो उसे ज़रूर कर लें, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो क्वेश्चन नंबर 2 और 1 से रिलेटेड है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या कहता है? कहता है कि obtain all other zeros of three x की पावर फोर प्लस में सिक्स एक्स की power cube minus two x square minus ten x minus five. If two of its zeros are root three under root में five upon three and minus में अंडर रूट में फाइव अपॉन थ्री, ये दिया हुआ है। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि इसमें इसके सारे जीरोज निकालने हैं। ठीक है, इस जो पी एक्स पे आपका पॉलिनोमियल है, ये इस पॉलिनोमियल्स के सारे जीरोज निकालने हैं। दो जीरो आपको गिवन दिया हुआ है और बाकी इससे रिलेटेड जितने भी आएंगे वो आपको निकालने हैं। तो इस क्वेश्चन में ये करना है। Let's start करते हैं। तो पहले जो जो गिवन हम लिख देंगे, हमें दिया हुआ है पी एक्स, हम लिख लेंगे पी एक्स हमें जो गिवन है वो दिया हुआ है आपके पास थ्री एक्स की पावर फोर प्लस में सिक्स एक्स की पावर थ्री माइनस में टू एक्स स्क्वायर माइनस में टेन एक्स और माइनस में फाइव दिया हुआ। अब आपको जीरोस दे रखे हैं, इसने बोला कि मैंने जीरोस दिया, तो जीरोस क्या दिया? जीरोस यानी एक्स इक्वल टू आपको दिया हुआ है अंडर रूट में five upon three and x equal to minus under root में फाइव अपॉन थ्री। आपको याद है इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने किया था जीरोस कैसे निकालते हैं, जो भी संख्या उसको उधर लेके जाते हैं, साइन चेंज होता है। तो ठीक उसी तरीके से दोनों यहाँ पर भी हैं। तो आप क्या करोगे, इसको इधर लेकर आओगे तो ये हो जाएगा x minus, यहाँ कुछ नहीं है तो सिंपल प्लस का है, तो इधर आके क्या हो जाएगा माइनस अंडर रूट में five upon three equal to zero. इधर आ गया ना तो इक्वल टू जीरो रहेगा। ठीक उसी तरीके से x ये माइनस इधर आके क्या हो जाएगा प्लस अंडर रूट में five upon three equal to zero हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या है आप देख सकते हैं ये एक बार बन गया माइनस का और ये आपका बन गया एक बार प्लस का। तो आपको फॉर्मूला आइडेंटिटीज याद होगी, a plus b a minus b equal to a square minus b square होता है। तो हम इसको कर देंगे x minus में अंडर रूट में फाइव अपॉन थ्री और ये हो जाएगा x माइनस प्लस में अंडर रूट में फाइव अपॉन थ्री। ठीक है, अब इनका सॉल्व करेंगे इनको, तो आपके पास क्या आएगा एक्स स्क्वायर माइनस में यहाँ पे क्या आएगा एक्स स्क्वायर माइनस में अंडर रूट में फाइव अपॉन थ्री का स्क्वायर इक्वल टू जीरो दे देंगे। कैसे आया पता है ना, ये आइडेंटिटी से आया। तो अब यहाँ पर क्या होगा आपका ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा minus five upon three equal to zero. Upon में वन लेंगे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा थ्री, इन दोनों का आपने एलसीएम लिया, ये से मल्टीप्लाई होगा थ्री एक्स स्क्वायर और ये से होगा तो कितना हो जाएगा five equal to zero. Upon one लेंगे और then यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में five multiply by one equal to इससे करेंगे तो थ्री इंटू में जीरो। तो आप देख सकते हैं इनको वन से मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, एज it is same उतरेगा, तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव और जीरो से मल्टीप्लाई करने पर जीरो। तो ये जो आपके सामने आया ये आपका जी एक्स आया है थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव। इससे आपको पॉलिनोमियल पी एक्स को डिवाइड करना है और डिवाइड करने के बाद जो आपका आंसर आएगा उसका फिर हमें जीरोज निकालना है। ठीक है, तो अब देखते हैं इसका क्या है आपके पास। अब आपको दिया हुआ है पी एक्स इक्वल टू आपके पास था थ्री एक्स की पावर फोर, थ्री एक्स की पावर फोर प्लस में सिक्स एक्स की पावर थ्री और आपके पास है माइनस टू एक्स स्क्वायर, आपके पास है माइनस टेन एक्स और माइनस में फाइव। ठीक, आपके पास जी एक्स क्या निकला अभी आपने निकाला है इसको, तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव। ठीक, अब इसको इससे डिवाइड करेंगे। डिवाइड करना आपको आता है, मैंने अभी सिखाया था आपको इससे पहले वाले वीडियो में, बहुत आसान है डिवाइड करना, कोई टफ नहीं है। तो थ्री एक्स पावर फोर प्लस में सिक्स एक्स क्यूब माइनस में टू एक्स स्क्वायर माइनस में टेन एक्स और माइनस में फाइव, ये डिवाइड करना है। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे एक रफ लाइन डाल देना। मैंने आपको बताया था हर जब भी मैथ्स का क्वेश्चन आप लोग करते हो तो ये रफ लाइन ज़रूर डाला करो अपनी शीट में। इससे क्या होता है, कैलकुलेशन करने में आपको ईजी रहती है और मिस्टेक्स नहीं होता। जैसे मैंने अभी ये पलटा, ऐसे पलटना नहीं पड़ेगा आपको। ठीक है, अब क्वेश्चन यहाँ पर है कि नहीं सही, आप इसको वेरीफाई कर सकते हो। ठीक है, इसलिए आप यहाँ बनाया करो रफ लाइन करते हैं। तो अब इसको डिवाइड करने के लिए क्या है, एक नियम बताया था कि फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले के इक्वल करना होता है। ठीक है, और इक्वल करने के लिए डिजिट आपको अपनी तरफ से लेना है। जैसे आपके पास था थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव, ये आपके पास है, इससे आपको इसको डिवाइड करना है ना। और आपके पास देख सकते हो कि यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ एक्स की पावर फोर है जबकि यहाँ एक्स की पावर टू है, तो आप अपनी तरफ से एक्स स्क्वायर ले लोगे। और जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री रहेगा और एक्स की पावर टू और टू एक्स की पावर फोर आ जाएगा, माइनस का माइनस आएगा। जब इससे इसको मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव एक्स स्क्वायर आ जाएगा। बिल्कुल ईजी है। आपने क्या लिया अपनी तरफ से, एक्स स्क्वायर लिया, आपने यहाँ पे लिख दिया। ठीक, अब इसको उतारेंगे थ्री एक्स की पावर फोर। अब देखो माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, तो स्क्वायर वाले के नीचे ही रखेंगे तो यहाँ पर आएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। ये चीज़ का ध्यान रखना है, आपने यहाँ पे अंडरलाइन करना है। ये माइनस है तो यहाँ पे क्या हो गया प्लस, यहाँ प्लस है तो क्या हो गया आपके पास माइनस, एक जैसी संख्या है, ये कट जाएगा। ऊपर से क्या उतरा आपके पास सिक्स एक्स की पावर थ्री ठीक। और यहाँ पर क्या है, प्लस माइनस माइनस होगा, तो पाँच में से अगर आपके पास दो जाएगा तो कितना बचेगा, प्लस का तीन एक्स स्क्वायर। अब प्लस का क्यों लिखा मैंने, क्योंकि ये माइनस का था साइन और ये यहाँ पे माइनस को हटा के हमने साइन चेंज किया तो प्लस आया, और प्लस दो, पाँच और प्लस दो माइनस दो में से बड़ा कौन है, प्लस का, इसलिए प्लस का साइन आया। क्लियर। ऊपर से आपको उतारना तो उतार सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पर आप फिर नेक्स्ट करेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव आया। अब देखो यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे थ्री है, तो सिक्स कैसे बनेगा, अगर हम दो लेंगे, क्योंकि टू थ्री जा सिक्स हो गया। अब यहाँ एक्स की पावर थ्री है, यहाँ पर एक्स की पावर टू है, तो यहाँ पे एक एक्स लेंगे। आगे सिंबल किसका है, प्लस का, तो यहाँ पे हम लगाएंगे प्लस टू एक्स, ठीक। और अब इसको इससे करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, और एक्स की पावर दो और एक, एक्स की पावर थ्री, माइनस का माइनस, पाँच दूनी दस, एक्स का एक्स आ गया। तो आपने क्या लिखा, ऊपर से माइनस टेन एक्स उतार लीजिए, आपने सिक्स एक्स की power three minus ten x, ये हो गया माइनस टेन एक्स। और यहाँ पर क्या कर दिया हमने, ये माइनस और ये प्लस एक जैसे हो गए, कट गए। ये आपके पास उतरा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में ये जो है ये फाइव उतरा। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल दोनों एक जैसे हैं। जब दोनों संख्या एक जैसी होती है तो सिर्फ वन लेना आपको, वन लेंगे तो एज it is same उतर जाएगा, ये प्लस और ये माइनस, ये आंसर जीरो आ गया। क्लियर है? I hope आपको समझ में आ गया होगा ये। अब हमारे पास ये आ गया, अब इसका हम फैक्टर करेंगे। स्प्लिटिंग मेथड आपने किया होगा, इससे पहले वाले एक्सरसाइज में मैंने कराया था, एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में वन, यानी इससे पहले वाले में हमने कर रखा है कि ए मल्टीप्लाई बाई सी, ये ए होता है, ये सी होता है, ये बी होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे करेंगे one into one equal to one. अब इनको प्लस या माइनस करने पर बी यानी बीच वाला आना चाहिए, तो आप कर सकते हैं one plus one equal to two और one into one equal to sorry one. तो इस टू की जगह हम वन प्लस वन रखेंगे, तो x square plus one plus one x और प्लस में वन, तो एक्स स्क्वायर प्लस ये दोनों से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, यहाँ पे तो one x plus one x plus one. अब दोनों में आपको पेयर लेने हैं, तो आप देख सकते हैं दोनों में एक्स है तो यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस वन, इन दोनों में कॉमन वन है तो वन लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन। अब दोनों एक जैसे हैं तो इनमें से एक उतर जाएगा एक्स प्लस वन, और ये जो बाहर ब्रैकेट के बाहर होते हैं ये उतर जाते हैं दोनों, तो ये एक्स प्लस वन आ गया, ठीक। अब हम इनके क्या निकालेंगे, जीरो। जिसने क्वेश्चन में क्या कहा था कि आपको सारे जीरोस फाइंड करने हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास x plus one equal to zero और x plus one equal to zero, तो x equal to minus one और x equal to minus one, क्योंकि प्लस का उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, तो दो जीरो आपके निकल गए। तो आप लिख सकते हो all zeros Is equal to under root में five upon three minus under root में five upon three minus one and minus one. ये आपके क्या हो गए, ये आपके सारे जीरोस। क्लियर। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.